Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ 200 HPGK के ऐसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा जो कि H P S H P S S C जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है उनके द्वारा एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो जो भी मैं आपको इन क्वेश्चन के आंसर बताऊंगा वो प्रोविजनल आंसर की के हिसाब से बताऊंगा, लेकिन प्रोविजनल आंसर की जो होती है उसमें क्वेश्चंस के जो आंसर दिए होते हैं गलत दिए होते हैं, लेकिन मैं जितना भी हो सकेगा मैं आपको जो उसका सही आंसर ही बताऊँगा, सही आंसर ही टिक कराऊँगा। बाकी एक चीज़ और बता दूँ कि मैं इस तरह के पाँच छः वीडियो लेके आने वाला हूँ जो कि जो भी एग्ज़ाम होंगे HPSSC के या फिर पंचायत सचिव का, जी ओ I T का, तो उनके लिए जो HPGK आएगी उनके लिए सफिशेंट रहेंगे। तो बाकी मैं आपके साथ जो भी डिस्कस करूँगा वो खाली मैं आपको जो क्वेश्चन का वो टिक के आंसर ही टिक करवाऊँगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन के बारे में आ, हर ऑप्शन को एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो बाकी चलिए शुरू करते हैं कि जिस तरह क्वेश्चन फर्स्ट है कि तत्ता पानी गर्म पानी का सोता himachal pradesh के किस ज़िले में है? तो जो ये स्थित है option D Mandi. Next question है कि चंद्र हिमनद himachal pradesh के किस ज़िले में पड़ता है? चंद्र या चंद्रा हिमनद ये पड़ता है लाहौल स्पीति में, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष himachal pradesh एक संघ प्रदेश बना? तो ये जो बना ये बना 1956 में, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का कौन सा त्यौहार चैत्र माह में मनाया जाता है? तो इसका जो right answer option B Gang Navami. Next question himachal pradesh निम्नलिखित में से किस जिले में महत्व संख्या में औद्योगिक इकाई है? himachal pradesh के कौन से जिले में? तो जो इसका जो राइट आंसर आंसर है वो ऑप्शन डी होना चाहिए, लेकिन जो प्रोविजनल आंसर की में मैक्सिमम टाइम जो आंसर है कांगड़ा दिया रहता है। तो आप कमेंट करिए कि इसका जो सही आंसर है वो क्या है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कालका शिमला रेलवे यात्रा में सबसे लंबी रेलवे सुरंग कौन सी है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है कि जो बरोग है वो सबसे लंबी सुरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि himachal pradesh के किस जिले में नैना देवी मंदिर स्थित है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है बिलासपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के प्रथम मुख्य आयुक्त थे? तो himachal pradesh के जो प्रथम मुख्य आयुक्त थे वो थे N C Mehta, option B right answer है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पा-, जो पार्वती किस नदी की सहायक नदी है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए आंसर ब्यास की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बड़ा शिगरी क्या है? तो बड़ा शिगरी एक ग्लेशियर है, हिमनद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैरास्यूल बांध himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो जो ये स्थित है इसका जो ऑप्शन ए राइट आंसर है चंबा, तो ये चंबा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी मैंने अभी आपको क्वेश्चन बताया, रिपीट हो गया कि नैना देवी मंदिर himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो आप इसको मैं इस क्वेश्चन का आंसर है जो कमेंट करिए।
सा himachal pradesh के सोलन जिले में औद्योगिक केंद्र नहीं है? तो अर्की, परवाणु, बरोटीवाला, सोलन। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए अर्की नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh की पश्चिमी पहाड़ियों में प्रवेश करने वाली दूसरी जाति थी? तो ये दूसरी जाति थी, ये थे किरात, ऑप्शन डी, जिन्हें तिब्बती बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि himachal pradesh में प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो ये जो थे एस चक्रवर्ती थे, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रिटिश सरकार द्वारा सिरमौर राजा के अमर प्रकाश को निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि नहीं प्रदान की गई थी? तो जो ये की गई थी ये नहीं की गई थी एम्बेसडर ऑफ हर हाइनेस, तो ये नहीं की गई थी। बाकी महाराजा, लेफ्टिनेंट कर्नल और के सी I F ये की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में प्रसिद्ध लुहणू मैदान स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन ए बिलासपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंगोला दर्रा himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन ए राइट आंसर है लाहौल एंड स्पीति में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में सबसे बड़ा विमान पतन कौन सा है? तो जो ये, ये है ऑप्शन डी गग्गल। आप कमेंट करके बताइए कि गग्गल जो ये विमान पतन है, एयरपोर्ट है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस जिले में सबसे अधिक औद्योगिक इकाइयाँ हैं? तो आपको मैंने बोला कि इस जो क्वेश्चन है इसका आंसर है कमेंट करना। बाकी मेरे हिसाब से इसका जो आंसर है ऑप्शन डी होना चाहिए, लेकिन जो आंसर की मैं इसका आंसर दिया है वो यही दिया है इन्होंने ऑप्शन सी। बाकी जो डी इसका राइट आंसर होना चाहिए, क्योंकि जो लघु औद्योगिक इकाइयाँ हैं वही पड़ती है कांगड़ा में। बाकी जो इन्होंने पूछा कि अधिक औद्योगिक इकाइयाँ, तो ये जो सोलन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू द्वारा किस बाँध को पुनर्जीवित भारत का नया मंदिर बताया गया था? तो ये जो ये बताया गया था, ये बताया गया था भाखड़ा नंगल बाँध को, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के कौन से जिले में आभा देवी मंदिर स्थित है? तो जो ये स्थित है इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए राइट आंसर है हमीरपुर में। बाकी और आपको पता होगा कि जो आभा देवी, जो, जो आभा देवी जो सबसे ऊँची चोटी हमीरपुर की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन्नर लोक साहित्य पुस्तक किसने लिखी थी? तो जो किन्नर लोक साहित्य पुस्तक थी वो लिखी थी बंसीलाल शर्मा ने, बंसीलाल शर्मा थे। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी। के किस जिले में खजियार झील स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए चंबा में स्थित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की himachal pradesh कितने जलवायु क्षेत्र में विभाजित है? तो इसका जो ऑप्शन सी राइट आंसर है कि चार क्षेत्रों में विभाजित है। हिम ऊर्जा किस क्षेत्र में कार्यरत है? तो ये जो है पुनः प्राप्य ऊर्जा में renewable energy, option A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के किस जिले में घसोटा महादेव मंदिर स्थित है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है हमीरपुर में स्थित है।
किया था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए जगदीश चंद था। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के किस जिले में रेणुका झील स्थित है? तो ऑप्शन डी सिरमौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल लाहौल क्षेत्र में मौजूदा लाहौला जनजातियां हैं, तो ये जो है ये अंतर्विवाही। नेक्स्ट क्वेश्चन कि himachal pradesh के बिलासपुर जिले के किस स्थान पर एशिया का सबसे बड़ा मत्स्य प्रजनन फार्म बनाया गया है? तो इसका जो ऑप्शन सी राइट आंसर है देओली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह प्रथम व्यक्ति कौन था जिसने उन्नीस सौ सतासी में परशुराम पुरस्कार मिला था? तो option D Suman Rawat. Next question है कि himachal pradesh के कुल्लू जिले का मलाना गांव किस लिए प्रसिद्ध है? तो जो ये प्रसिद्ध है तो इसमें ऑप्शन डी राइट आंसर है, विश्व का सबसे पुराना लोकतंत्र है। नेक्स्ट डी क्वेश्चन है कि कुनिहार का पूर्ववर्ती राज्य वर्तमान में himachal pradesh के किस जिले में है? तो इसका जो ऑप्शन डी सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि himachal pradesh के किस ज़िले में मिंगल मेला मनाया जाता है? तो इसका जो ऑप्शन ए राइट आंसर है चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh के किस ज़िले में राक्षस नृत्य किया जाता है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर है किन्नौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि महामाया बालासुंदरी मंदिर himachal pradesh के किस ज़िले में स्थित है? तो सिरमौर जिले में स्थित है, त्रिलोकपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के किस ज़िले में तारागढ़ महल अवस्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए कांगड़ा में। किस दिशा में हिमाचल तिब्बत के किस दिशा में himachal pradesh स्थित है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है पश्चिम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांगड़ा का शासक कौन था जब मोहम्मद तुगलक ने इस पर आक्रमण किया था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी पृथ्वीचंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष himachal pradesh बिना विधानसभा के केंद्र के शासित प्रदेश बना? तो ये क्वेश्चन अभी हमने डिस्कस करा, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी उन्नीस सौ छप्पन। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिमला जिले के निम्न मेलों में से कौन सा एक राज्य मेला है? तो सराहा मेला, श्रावणी मेला, सिप्पी मेला। तो ये कोई भी राज्य मेला नहीं है, तो ऑप्शन इसका डी राइट आंसर होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का राज्य पक्षी है? तो himachal pradesh का जो राज्य पक्षी है वो है जज्जू राणा, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh की प्रथम महिला सर्जन कौन थी? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है सीमा पवार थी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि स्पीति शब्द का अर्थ है? तो जो स्पीति शब्द का अर्थ है ऑप्शन बी रत्नों की भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्वकर्मा मंदिर स्थित है? तो जो स्थित है ऑप्शन ए पांवटा साहिब में, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर।
है कि himachal pradesh के किस ज़िले में मणिमहेश झील स्थित है? तो जो ये स्थित है तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी चंबा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस जिले में मजाथल वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो ये क्वेश्चन हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पिछले वीडियो में, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh राज्य विद्युत बोर्ड का गठन किस वर्ष हुआ? तो इसका जो हुआ था इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए 1971 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के किस जिले में गग्गल वायुपत्तन अवस्थित है? जो कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो गग्गल है सबसे बड़ा एयरपोर्ट है और ये किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, तो मैंने कमेंट करने के लिए कहा था। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी कांगड़ा में स्थित है। बाकी आपके लिए क्वेश्चन है कि जो भुंतर एयरपोर्ट है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, आप ज़रूर कमेंट करें। ऑप्शन बी। बाकी himachal pradesh के पहले चीफ कमिश्नर कौन थे? तो ये क्वेश्चन हमने अभी इसी पीछे डिस्कस किया है। तो इसका जो राइट आंसर है option A N C Mehta. और नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के किस जिले में खजियार झील स्थित है? तो ये इसका जो हम अभी डिस्कस कर चुके हैं, तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ तो आप कमेंट जरूर करें। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस जिले में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क स्थित है? तो जो ये स्थित है ऑप्शन ए कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जासवां राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी राजपुरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ बयालीस उन्नीस सौ पैंतालीस के दौरान शिमला किस निर्वासित सरकार का मुख्यालय था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी बर्मा, और जो कि आज का म्यांमार है उसे ही पहले बर्मा बोला जाता था जो देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय ज़्यादा अनुसरित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी ब्रजयान जो है वो himachal pradesh में बौद्ध धर्म का जो संप्रदाय ज़्यादातर अनुसरित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh की सर्वप्रथम महिला पॉलिटेक्निक संस्था कहाँ है? तो महिला पॉलिटेक्निक जो संस्था है वो है कंडाघाट में, ऑप्शन बी राइट आंसर है। कि निम्न में से कौन सा स्थल आज का नाला नालागढ़ कहलाता है? तो ये जो कहलाता है हिंदूर, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है हिंदूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh के किस जिले में सोलांग घाटी स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन ए कुल्लू में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रा हिमनद himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये जो हमने अभी इसी वीडियो में क्वेश्चन डिस्कस करा है तो ये रिपीट हुआ है क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस जिले में नैना देवी का मंदिर स्थित है? तो ये क्वेश्चन भी है जो रिपीट हो गया है। नाहौली मेला मनाया जाता है, तो जो 157 का जो राइट आंसर है इसका जो ऑप्शन ए सही है मंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन की himachal pradesh के किस जिले में बौद्ध भिक्षु द्वारा चम नृत्य किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है option A L Lahaul and Spiti. Next question है कि himachal pradesh के किस जिले में रेणुका झील स्थित है? तो ये क्वेश्चन भी है जो रिपीट हो गया है, बाकी आप कमेंट करके बताएं इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस जिले में भूरी सिंह म्यूजियम स्थित है? तो जो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए चंबा में स्थित है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का राज्य पशु निम्न में से कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी बर्फीला चीता। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मलाना घाटी himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो मलाना घाटी है जो himachal pradesh के कुल्लू जिले में स्थित है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस नदी की सहायक नदी लूणी है? तो जो लूणी है ये सहायक नदी है ब्यास की, तो इसका जो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh के किस जिले में बैरास्यूल बांध स्थित है? तो ये क्वेश्चन भी हमने अभी डिस्कस किया है, तो इसका जो राइट आंसर है option D Chamba. Next question है कि himachal pradesh के किस जिले में द्योतसिद्ध मंदिर स्थित है? द्योतसिद्ध और जिसे और कई बार इसे ऐसे ही पूछा जाता है कि बाबा बालकनाथ का मंदिर कहाँ स्थित है, तो ये दोनों मंदिर एक है। तो इसका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए हमीरपुर में स्थित है। और उसके अलावा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh की किस जनजाति द्वारा दंदरस नृत्य किया जाता है? तो ये जो किया जाता है गद्दी के द्वारा किया जाता है चंबा में। तो इसका जो 160 का राइट आंसर है option C, option D right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है himachal pradesh किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? तो ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, तो सी सही होगा 162 का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध हरि राय मंदिर himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो जो ये स्थित है चंबा में स्थित है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो शिशु मेला किनके द्वारा मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है बौद्धों के द्वारा मनाया जाता है, तो इसका जो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। शिशु मेला बौद्धों के द्वारा मनाया जाता है। प्रदेश में himachal pradesh में प्रसिद्ध राधेश्याम मंदिर कहाँ स्थित है? तो जो ये स्थित है तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी बिलासपुर में स्थित है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उदयपुर का पुराना पूर्व नाम था या पुराना नाम था? तो इसका जो राइट आंसर है option B Markul. Next question है himachal pradesh में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो option B Lahaul Spiti. Next question है कि प्रदेश की स्पीतियन जनजाति को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन डी भोट के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में कहाँ हॉकी स्टेडियम का निर्माण हुआ है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर है सिलारू में। himachal pradesh में कुल प्रशासनिक मंडल है, तो himachal pradesh में जो कुल प्रशासनिक मंडल है वो है ऑप्शन बी तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को himachal pradesh का गठन किया गया था, तो 15 अप्रैल को ही हिमाचल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का राज्य वृक्ष कौन सा है? तो जो देवदार है himachal pradesh का राज्य वृक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh साक्षरता दर जनगणना 2011 के अनुसार कितनी है? तो 82.80 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किनो जसवां राज्य किसने स्थापित किया था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रभचंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है किन्नौर का कौन सा त्यौहार फूलों के लिए प्रसिद्ध है? तो जो ऑप्शन सी उख्यांग जो फूलों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पंजाब से किस दिशा में himachal pradesh अवस्थित है? तो ये जो अवस्थित है ऑप्शन बी पूरब में। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh राज्य कोऑपरेटिव बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी शिमला में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से himachal pradesh का कौन सा त्यौहार चंबा में धोलूर से प्रसिद्ध है? तो ये जो प्रसिद्ध है तो इसका जो राइट आंसर है option C Chaiti. Next question है कि कब तक himachal pradesh मुख्य आयुक्त के प्रशासन के तहत था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी 1951 तक था। उसके बाद जो कि हिमाचल ग श्रेणी का राज्य बन गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनटीपीसी द्वारा कौन सी परियोजना हस्तगत की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी कोल डैम। और आपको पता ही है कि आजकल जो भी एग्ज़ाम हो रहा है उनमें ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जा रहे हैं कि कौन सी कार्यकारी एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के किस ज़िले में तत्ता पानी गर्म पानी का चश्मा अवस्थित है? तो हमने इस वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो यही डिस्कस किया था। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए मंडी। जलवायु है तो ये जो जलवायु इनकी है अर्ध आर्कटिक प्रकार की, जिसे बोला जाता है कि सेमी आर्कटिक। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में, निम्न शिवालिक में किरातों का वह शक्तिशाली राजा कौन था जिसने आर्य राजा दिवोदास के विरुद्ध युद्ध लड़ा था? तो option D Shambar. Next question है कि वह भवन जो himachal pradesh का विधानसभा गृह है बनाया गया था वर्ष, तो ये जो बनाया गया था 1925 में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिल्ली वन्यजीव प्राणी अभ्यारण्य himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये जो स्थित है ये सोलन में स्थित है और ये himachal pradesh का है जो सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य है। इसने चौदह सौ बीसी के दौरान कटोच राजतंत्र की नींव रखी थी? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी सुशर्मा चंद्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राचीन काल में जगत सुख की राजधानी रहा है? तो इसका जो राइट आंसर है option A Kaluta. Next question है कि himachal pradesh किस, किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? तो ये क्वेश्चन हम कर सक कर चुके हैं 1956 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का सर्वाधिक सूखा स्थान है, तो ये जो है ऑप्शन सी स्पीति है। नेक्स्ट क्वेश्चन, himachal pradesh के पश्चिम में स्थित राज्य है, तो इसका कमेंट करके बताइए कि himachal pradesh के, चलो मैं ही बता देता हूँ कि जो है वो है ऑप्शन सी राइट आंसर है पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में मानव निर्मित सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो ऑप्शन डी गोविंद सागर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैदिक काल में चिनाब नदी को जाना जाता था, तो इसका जो है इसमें से कोई भी नहीं है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन अशिकनी, जो इसे जाना जाता था चिनाब को वो जाना जाता था अशिकनी के नाम से, ठीक है। तो ये इसी का वैदिक काल में जो चिनाब नदी का नाम था अशिकनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोलांग चोटी himachal pradesh के किस जिले में स्थित है या कहाँ अवस्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन धौलाधार पर्वत श्रेणी, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, धौलाधार पर्वत श्रेणी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचपुला पिकनिक रिजॉर्ट अवस्थित है, तो जो ये अवस्थित है ऑप्शन बी डलहौजी के पास चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मानक ब्यूरो क्षेत्रीय केंद्र अवस्थित है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी परवाणु में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंबा में रंग महल का शिलान्यास किसने रखा? तो ये जो रखा था, ये रखा था ऑप्शन ए उमेद सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बगानी का युद्ध गुरु गोविंद सिंह और निम्न राजा के मध्य हुआ था। तो इसका जो ऑप्शन ए है बिलासपुर के राजा के मध्य हुआ था। जो बगानी का युद्ध है गुरु गोविंद सिंह और बिलासपुर के राजा के मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष कि किस वर्ष रामपुर बुशहर रियासत ब्रिटिश आधिपत्य के अधीन आ गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए 1815 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ इक्कीस में निम्न में से किसने शिमला प्रवास नहीं किया था? तो जो नहीं किया था वो किया था ऑप्शन ए बाल गंगाधर तिलक ने, बाकी लाला लाजपत राय ने, मदन मोहन मालवीय और महात्मा गांधी जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष पीटर हॉप एक भीषण अग्निकांड में विनष्ट हो गया था? तो नाइनटीन एट्टी वन इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में ठियोग में गठित स्वतंत्र सरकार में मुख्यमंत्री कौन बना था? तो इसका जो आपको आंसर तो मालूम होगा कि कौन बना था, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन डी कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतालीस में ठियोग में गठित स्वतंत्र सरकार में कौन मुख्यमंत्री बना था? सूरज प्रकाश बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गद्दी निम्न में से किन से किनके वंशज माने जाते हैं? तो ये जो माने जाते हैं क्षत्रियों के वंशज माने जाते हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुलीन दास मूलतः निम्न में से संबंध रखने वाले लोग हैं। तो ये जो संबंध रखने वाले लोग हैं ऑप्शन सी शिमला एवं सिरमौर की पहाड़ियों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शोभा सिंह कलाविधि अवस्थित है। तो जो शोभा सिंह अवस्थित है तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी अंद्रेटा में, अंद्रेटा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल का राज्य संग्रहालय जिस सुप्रसिद्ध भवन में है वह है, वो ना बुक हाउस में, एलआरसी में, ना हवेली में। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी। तो आप कमेंट करके बताइए कि कि कहाँ पे है, तो ज़रूर बताना। बाकी मैं इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो मैं नीचे कमेंट करके पिन कर दूंगा। बाकी अगर आपको मालूम है तो आप ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पश्चिमी हिमालय में पहला हाइड्रोलिक प्रोजेक्ट अवस्थित था। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी जोगिंद्र नगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का सर्वाधिक सेब उत्पादक जिला है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी शिमला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षण अनुसंधान तथा प्रशिक्षण की राज्य परिषद एस सी ई आर टी अवस्थित है। तो ऑप्शन डी सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्मश्री से सम्मानित पहला हिमाचलवासी था। तो जो ये था आंसर है option A Kailash Mahajan.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अनुसार himachal pradesh का जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर था, तो ऑप्शन डी 1 2 3 इसका राइट आंसर है। विद्या स्टोक्स थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिपकिला दर्रा himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है किन्नौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है द लेडी ऑफ केलांग है एक, तो ऑप्शन बी एक हिमनद है, ग्लेशियर बोला जाता है जिसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पोंग बांध himachal pradesh की किस नदी पर बनाया गया है? तो ये जो बनाया गया है ब्यास पे बनाया गया है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी रोहडू, जो कि शिमला में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिमला नगर पालिका का निर्माण किस वर्ष हुआ? तो ये जो हुआ था इसका जो ऑप्शन ए 1850 में हुआ था, ऑप्शन ए राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पराशर झील himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन बी मंडी में स्थित है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंजुम दर्रा प्रसिद्ध है, तो ये जो प्रसिद्ध है स्पीति घाटी का, तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हत्तू चोटी himachal pradesh के किस जिले में स्थित है? तो ये जो इसमें से डी इनमें से कोई नहीं, तो ये जो है शिमला में स्थित है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छड़ी यात्रा प्रारंभ होती है, तो ये जो होती है ऑप्शन बी चंबा से होती है शुरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य himachal pradesh के दक्षिण पूर्व में स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन ए उत्तराखंड स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खीर गंगा गर्म पानी का सोता अवस्थित है, तो ऑप्शन डी कुल्लू में स्थित है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1740 में कांगड़ा किले का अंतिम मुगल गवर्नर कौन था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी सैफ अली खान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय सिख युद्ध के दौरान सिवा राज्य में सिखों को किसने खदेड़ा था? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी राम सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नगरकोट किसकी शक्ति और प्रतिष्ठा का की गद्दी थी? तो जो ऑप्शन सी कटोच वंश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh के प्रथम लोकायुक्त थे, तो न्यायाधीश टी वी आर टट्टाचारी, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh का निम्न में से कौन सा जिला भारित बहुपति प्रथा से संबंधित नहीं है? तो ये जो संबंधित नहीं है ऑप्शन सी कांगड़ा, बाकी किन्नौर, लाहौल स्पीति और चंबा ये संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चित्रकला की कांगड़ा शैली का केंद्र था, तो ऑप्शन बी सुजानपुर, तो जो सुजानपुर था यही था कांगड़ा शैली का केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि त्रिलोकपुरी मंदिर किसकी मूर्ति का भवन है? तो ऑप्शन सी त्रिपुर बालासुंदरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फलों के नींबू वंश किस्म की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी क्षेत्र है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन है शिवालिक की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि agro economic research centre himachal pradesh में कहाँ स्थित है? तो ये जो स्थित है ऑप्शन सी शिमला में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष himachal pradesh school शिक्षा बोर्ड की स्थापना हुई? तो ये जो हुई थी 1975 में हुई थी, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh में निम्न में से किस जिले में शहरी जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी शिमला में।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष के दौरान himachal pradesh में प्रथम विधानसभा चुनाव हुए थे? तो ये जो हुए थे 1952 में हुए थे। बाकी यहाँ पे ऑप्शन नाइनटीन फिफ्टी वन ही है, तो 1951 इसका जो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नोला लोक नृत्य किस घाटी में किया जाता है? तो नोआल नोला या फिर इसे नुआला भी बोला जाता है। तो ये जो आ, किया जाता है, किया जाता है चंबा में। तो इसका जो इसका जो राइट आंसर होगा option A Chamba right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बहादुरपुर किला है जो himachal pradesh के किस ज़िले में स्थित है? तो अगर आपको इस क्वेश्चन का तो मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ता हूँ कि अगर आपको इसका आंसर मालूम है तो आप कमेंट करें। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, कौन सी नदी सिंधु नदी प्रणाली का हिस्सा है? तो ये जो नदियाँ हैं सिंधु नदी, सतलुज, ब्यास और चिनाब, ये सभी सिंधु नदी जो तंत्र है उसी का हिस्सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनगणना 2011 के अनुसार himachal pradesh में लिंगानुपात है कितना है? तो नाइन नौ सौ बहत्तर है, ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि himachal pradesh से राज्यसभा के राज्यसभा के प्रथम सदस्य थे, तो जो ये थे चिरं चिरंजी लाल वर्मा थे। तो बाकी मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता ही देता हूँ कि बहादुरपुर किला जो himachal pradesh के किस जिले में स्थित है, तो ये बिलासपुर में स्थित है, ठीक है। तो बाकी इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आया तो मैं कोशिश करूँगा कि आपके लिए जल्द ही जितने भी मतलब hp gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो मैं आपके कवर करवा दूँ। बाकी अगर किसी क्वेश्चन का आंसर गलत बता दिया हो तो आप कमेंट कर देना, मैं उसे पिन कर दूंगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।